अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आप लोगों के? मैं तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और इंशाल्लाह आप लोग भी अपने घरों में खुश होंगे, बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। Welcome back to my channel vlog with Nadia पे। जल्दी से अपना vlog स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि आज मैंने क्या क्या किया था। अच्छा, मैंने ना अपना vlog स्टार्ट किया है दोपहर के खाने से और खाने में ना कुछ भी नहीं समझ आ रहा था, तो गली में सब्ज़ी वाला आया तो मैंने फिर सोचा कि जल्दी से ना मैं कोई सब्ज़ी ही ले लेती हूँ, वो जल्दी जल्दी बन जाएगी। तो मैंने ना गोभी ले ली, आलू घर में पड़े हुए थे और उसके पास ना गोभी है भी बहुत थोड़ी सी थी, छोटा सा फूल था, तो मैंने कहा बस ठीक है ये दे दो, जल्दी जल्दी बना लेंगे। अच्छा, मैं ना गोभी बड़े सिंपल तरीके से बनाती हूँ। मैं ना हर खाना ही शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बड़े सिंपल तरीके से बनाती हूँ, बड़ी जल्दी जल्दी बनाती हूँ। सिंपल सिंपल मैं रेसिपीज़ शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ, ताकि आप लोगों का भी टाइम बचे, गर्मी भी ना लगे, सर्दी में सर्दी ना लगे, जल्दी जल्दी सारे काम ख़त्म हो जाएँ। अच्छा, मैंने क्या किया, जैसे ही प्याज हल्का सा गोल्डन ब्राउन हुआ तो मैंने उसमें ना अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया, उसको हल्का सा मिक्स किया। साथ ही मैंने ना एक टमाटर काट के ऐड कर दिया। फिर मैंने नमक, मिर्च, हल्दी, थोड़ा सा ज़ीरा, अपने टेस्ट के हिसाब से सारी चीज़ें ऐड की हैं और साथ ही मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ताकि मसाले जले नहीं। अच्छी तरह से मिक्स करके इसको भून लूँगी। फिर मैं क्या करूँगी, इसमें आलू काट के ऐड कर दूँगी। आलूओं को मैं एक से डेढ़ मिनट भूनूँगी, ज़्यादा नहीं भूनूँगी क्योंकि मैंने ना गोभी को बाद में बहुत ज़्यादा भूनना होता है। अच्छा, यहाँ पे ना मैंने आलू काट के इसमें ऐड कर दिए। मैं ना हमेशा गोभी प्रेशर में बनाती थी, आज ना गोभी थी बहुत थोड़ी सी, तो मैंने कहा चलो नादिया जल्दी से ना देचकी में बना लेते हैं। और मैं ना आलू मोटे मोटे काट के डालती थी, आज मैं आलू भी ना ज़्यादा मोटे काट के नहीं डालूँगी। अच्छा, यहाँ पे मैंने क्या किया है, आलू काट के डाल दिए हैं, अच्छी तरह से मिक्स करूँगी, एक से डेढ़ मिनट सिर्फ भून लूँगी। उसके बाद मैं इसमें गोभी ऐड कर दूँगी, थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी और मीडियम आग पे ना इसको पकने के लिए रख दूँगी। तो सबको बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही थी, तो मैंने सोचा जल्दी से ना उतनी देर में साथ साथ सकंजवी भी बना लेती हूँ। आजकल एक डेली लेमन लेना बहुत ज़रूरी है क्योंकि विटामिन सी हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग होता है, मेटाबॉलिज्म फास्ट होता है। तो बस यहाँ पे गोभी को मिक्स किया, थोड़ा सा पानी ऐड किया, कवर कर दूँगी, ये पकती रहेगी, मैं बाकी सारे काम कर लूँगी। बच्चों को भी साथ साथ मैं पढ़ा रही थी, बच्चों के अब ना डेली टेस्ट हो रहे हैं, बच्चों को साथ साथ पढ़ाना भी ना बहुत बड़ा काम होता है। अच्छा, यहाँ पे ना मेरे पास सब्ज़ धनिया था नहीं और जिससे मैंने सब्ज़ी ली उसके पास भी ख़त्म हो गया था। मुझे ना गोभी में सब्ज़ धनिया बहुत ही अच्छा लगता है डाला हुआ। अच्छा, यहाँ पे ना गोभी गल गई थी तो मैंने एक दो दफ़ा इसको चेक किया, मिक्स किया और इसको रख दिया पकने के लिए। बस हल्की मैंने आग कर दी थी, मैंने कहा अब जल्दी से ये पक जाएगी, उतनी देर में मैं स्कन भी बना लेती हूँ। और साथ साथ बच्चों को मैं पढ़ा रही थी और लेमन मैंने दो तीन दिन हो गए मंगवा के रखे हुए थे और यूज़ ही नहीं हो रहे थे। रोज़ दिल करता था सकंजवी बना के पीते हैं पीते हैं, लेकिन इतना मसरूफ़ दिन गुजरता है कि सकंजवी बनाने के लिए टाइम नहीं मिल रहा था। अच्छा, आज ना फिर मैंने जल्दी जल्दी से पहले सकंजवी बनाई, मैंने कहा हम रोटी बाद में खाएंगे, पहले हम सकंजवी बना के पी लेते हैं। अच्छा, कभी कभी ना active बंदा बड़ा हो जाता है हर काम में, और मैंने ना वीडियो की स्पीड की हुई होती है, जैसे ही वीडियो की स्पीड बढ़ती है मेरी भी स्पीड बढ़ जाती है। <laughs> मुझे इस बात की बड़ी हंसी आती है कि साथ साथ मेरी इतनी स्पीड होती जाती है।
अच्छा, यहाँ पे ना हम सब ने स्कनवी पी ली थी, गोभी को मैंने दम पे रख दिया था। तो बच्चों को ना कुछ क्वेश्चंस लिख के देने होते हैं ताकि वो आंसर लिख लें, तो फिर मुझे जैसे जैसे टाइम मिलता है वैसे वैसे मैं इनको लिख के देती जाती हूँ और ये अपना काम करते जाते हैं। मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि इनको ट्यूशन डाल दूँ, लेकिन मुझे ना तसल्ली नहीं होती। मुझे ऐसा लगता है कि जो एक माँ ने पढ़ा लेना है ना, वो कोई और नहीं पढ़ा सकता। वैसे भी मेरे बच्चे ना ज़्यादा बच्चों में पढ़ ही नहीं सकते। अगर मैं इनको ट्यूशन डाल भी देती हूँ ना तो वहाँ पे ज़्यादा बच्चे होते हैं, ये हंस खेल के ही आ जाते हैं, पढ़ते कोई नहीं है। घर पे ना फिर मैं दोनों को बड़े आराम से पढ़ा लेती हूँ। अच्छा, यहाँ पे ना गोभी को मैंने अच्छी तरह से भून लिया, इतनी अच्छी तरह से भूना है कि यहाँ पे ना कोई फूल आपको नज़र नहीं आ रहा होगा। मेरे घर वाले ना बिल्कुल इसी तरह से मैश हुई गोभी खाते हैं और अगर कोई फूल रह भी गया था ना तो उसको ख़ुद मैंने मैश किया था ताकि ये लोग आराम से खा लें। अच्छा, बनी बहुत मज़े की थी, थोड़ी सी गोभी थी और इतना ज़्यादा मज़ा आया खाने का। और साथ साथ मैंने रोटियां बनानी शुरू कर दी थी और देसी घी के साथ रोटियां चोपड़ेंगे और गोभी में थोड़ा सा देसी घी डालेंगे। आराम से बैठ के तो हम लोग अपना लंच कर लेंगे। अच्छा, गोभी के साथ ना चावल खाने का बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, मुझे तो इतने ज़्यादा पसंद है। शादी के बाद ना मुझे नहीं याद कि मैंने कभी गोभी के साथ चावल खाए हैं। अच्छा, यहाँ पे ना उस्मान को मैंने रोटी बना के दे दी थी क्योंकि उस्मान ताज़ी ताज़ी रोटी खाते हैं, तो साथ साथ मैं उस्मान को बना के रोटी दे रही थी और कितनी फूली फूली रोटियाँ बन रही हैं। अच्छा, अब यहाँ पे बैठ के ना मैं भी खाना खा रही हूँ। अच्छा, कुछ लोगों का ना Cooking करने को दिल ही नहीं करता। मुझे ऐसा लगता है कि हमें ना एक दूसरों को देख के बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है खाना पकाने में, काम करने में, घर के काम, बाहर के काम, बच्चों को पढ़ाना। अच्छा, मुझे तो किसी को देख के ना बड़ी मोटिवेशन मिलती है, अगर कोई काम कर रहा है और हर चीज़ को अच्छी तरह से मैनेज कर रहा है तो मैं भी कोशिश करती हूँ और हम सब ना एक दूसरे को देख के सीख रहे होते हैं। अच्छा, यहाँ पे ना चाय पीने को दिल कर रहा था तो खाना खाने के बाद तकरीबन दो घंटे के बाद शाम का टाइम हो गया था, तो तब उस्मान ने कहा चाय बना लो, तो यहाँ पे मैं और उस्मान चाय पी लेंगे। मैंने सोचा कि आज ना इन कपों में चाय पीते हैं। अच्छा, चीज़ें बदलते रहे ना तो कितना अच्छा लगता है। अच्छा, बर्तन धो धो के इतने ज़्यादा हो गए थे सेल्फ पे इकट्ठे, ड्राई नहीं हो रहे थे। मैं तो बर्तन जब तक ड्राई नहीं होते कैबिनेट में रखती नहीं हूँ, तो फिर सारे बर्तन मैंने यहाँ से उठाए, इसी स्टैंड पे मैंने फैला दिए। जब वो ड्राई हो जाएंगे तो सुबह उनको मैं कैबिनेट में रख लूँगी, क्योंकि बाकी सारे बर्तन धोने वाले इकट्ठे हो गए थे। मैंने कहा अब उनको धोना है तो फिर मैं इनको कहाँ रखूँ, तो फिर मैंने इनको इसी स्टैंड पे फैला दिया। अच्छा, हम हाउस वाइफ ना छोटे से किचन में भी मैनेज कर लेती हैं, लेकिन जितना मर्ज़ी बड़ा किचन भी हमें मिल जाए ना, हम उसको भी फुल भर देते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला हर एक के किचन में इतनी बरकत डाले कि किचन फुल होता जाए और हमें किचन को हमेशा बड़ा करना पड़े। हमारे ये किचन भी ना छोटे पड़ जाएं, अल्लाह ताला इतनी ज़्यादा बरकत डाले हमारे किचन में। अच्छा, किचन छोटा हो या बड़ा ये मैटर नहीं करता, हम जो लेडीज़ हैं ना, हाउस वाइफ हैं, मदर्स हैं, हम सारी चीज़ें मैनेज कर लेते हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, वहाँ पे ना सारे धुले हुए बर्तन मैंने इसी स्टैंड पे लगा दिए हैं, ड्राई होंगे तो उनको मैं कैबिनेट में रखूँगी। अच्छा, यहाँ पे ना बहुत ज़्यादा सिरप इकट्ठे हो गए थे तो उन सबको मैंने ना एक डिब्बे में इकट्ठा करके तो एक साइड पे रख दी है। और क्योंकि उस्मान को खांसी अभी लगी हुई है तो वो कभी कोई पी लेते हैं, कभी कोई पी लेते हैं। अच्छा, उसके बाद ना जो हमने खाना खाया था, चाय पी, बच्चों को मैंने दूध दिया, वो सारे बर्तन अब मैं धो के तो इस टोकरी में रख दूँगी। रात रात ये भी अच्छी तरह से ड्राई हो जाएंगे तो सुबह सारे बर्तन मैं ना उठते ही पहले कैबिनेट में रखूँगी।
अच्छा, अब ये ना नेक्स्ट मॉर्निंग है और यहाँ पे ना मैं रेयान के लिए दही डाल रही हूँ। रेयान दही में शक्कर डाल के और नमक वाला पराठा साथ खाता है सुबह के टाइम ना, अतीब अंडा पराठा खा लेता है। अच्छा, बच्चों को स्कूल छोड़ के आई तो यहाँ पे मैं अपने लिए ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। अच्छा, थोड़ी सी गोभी बची थी, सारी गोभी ख़त्म हो गई थी, इतनी ज़्यादा मज़े की बनी थी, बहुत थोड़ी सी गोभी थी तो मैंने कहा बना दिया गोभी पके, ये कैसे हो सकता है कि मैं गोभी वाला पराठा ना खाऊं, तो मैंने छोटा सा पराठा बना लिया। साथ मैंने अंडा फ्राई किया क्योंकि नाश्ते में ना मुझे लाजमी अंडा चाहिए होता है। तो अब यहाँ पे मेरा ब्रेकफास्ट बन गया, आराम से बैठ के तो खाती हूँ। तो बस ये मेरा छोटा सा vlog था, अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोज़ देखने के लिए। मैं आप लोगों से मिलूँगी नई वीडियो में अच्छे से vlog के साथ। तब तक आप लोग अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ जी।